यहां धूम दड़ाका तो होगा जब T20 क्रिकेट का एक्शन आपको देखने को मिलेगा और मुकाबला है भारत और पाकिस्तान के बीच एक्साइटेड फान्स है हम भी एक्साइटेड है फुल आउस है आप देख सकते हो की दर्शक इतने डिले होने के बाद भी हार नहीं माने है वहाँ पे वेट किया है उन्होंने ना पड़ेगा लेट्स प्लेए पहली गेंद के लिए हो जाईये तयार नई बॉल किसके हाथ में है रिनुका ठाकुर के करीबी मामला अभी तक एक भी रन नहीं मिला पहरी किनारा और पहली सबलता लीजिए विकेट ले ली है मेगना सिंग ने और वापस जाना पड़ेगा डगाउट इरम जावेद को खाता नहीं खुला है पाकिस्तान की टीम का और पहली कहा कि मुझे भी क्रिकेटर बनना है और मुझे गेंदवाजी करनी है इस बीच एक रन और मिल जाएगा ओ पहुंच गई पहुंच गई साथ साथ रेनुका ठाकुर को भी ले चली वहाँ पे हर्मन फील्डर थी तो तोड़ा जल्द बाजी दिखाना ही था बल्ले बास दीपती शर्मा को लाई है गिंद बाजी के लिए वाची फिल्ड लाजवाब फिल्ड रन आट का मोका भी हो सकता था क्या ये विकट है रेनुका ठाकुर को और यस्टिका भाट्या को तो लगता है कि विकट मिल गई ये ये जिस पाई आपक फो में इस वन दुड़ा रेनुका ठाकुर ना थीसरा वर्शिरू करती में हवाई रुख अपनाया है और चार रन मिल जाएंगे खासा प्रेशर बन रहा था मुनीबा के उपर क्योंकि तेरह गेंदेश से पहले खेल चुकी थी आखिर का रिलीश शॉट डूंडा इनुका ठाकुर के उपर उस बार उन साइड पर बाउंडरी राइडर है लेकिन गेंद से बहुत दूर चार और मिड्रिकेट की दिशा में आखरी ओवर है ये पावर प्ले का और वो भी भारत बना पाकिस्तान जैसे मैच में चोटी गेंद टॉप एज मिला लेकिन फिर से कोई फील्डर वहां मौजूद नहीं चार रन और दिशा बिल्कुल सटीक थी छका दिया था मुनीबा को किसमत में साथ दिया अब एक बार थिर से हवा में बॉल है कैश करने के लिए डाइव लगाई पहुंच नहीं पाई लिस्क तो लेना होगा अगर पाकिस्तान को 120-30 का स्कॉर चाहिए और ऐसे स्टोक्स खेलें तो जरूर एक सो 20-25 बन सकते हैं बहुत ही शांदार एक तरह से आड़ा मारा अक्रास दो लाइन लेकिन बांडरी लेंग के बाद बचा हुआ है मेगना के दोवर पाकी सब ओवर स्पिनर्स को डालने पड़ेंगे बड़ी अपी लिए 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 प्लम इन फ्रॉंट एक बड़ा विकेट मिला कटान बिस्मा क्याव डिविया है क्यू कि सेटल बैट बैटर है और अगर उनके साथ होची कि मुझे के बॉल ट्रेकिंग पिचिंग इन लाइन इंपक्स इन लाइन विकेट इस हितिंग इस खिलती तो बैतर होता लेकिन अगर-मगर की अप कोई गुजाइश नहीं एक और विकेट आसानी से अपनी नीन में भी एक्याच पकड़ लेती इस ने रान चटके एक बाद फिर से वही प्रयास अब जैमी नहीं पहुंच पाएगी लॉंग लेक काटर का प्रयास है बॉल आसमान में और फिर जैमी के हातों में एक बार फिर से विकेट चटका आई है रेनुका ने और रॉनक लाई है अब ने पहुंच सके हैं यह है बड़ा सवाल फिलहाल तो कॉमंट्री वोक्स में पहुंच गई है वेदा कृष्णमूर्ती मेरे साथ मैं हो रवन बानोड और पहली गेन पर तेर्वे ओवर की चौका अलिया के नाम जब अंते मोवर्ज में आपको एक बड़े हिटर की जरूरत थी लेक्विफोर की अपील है लेकिन नौट आओ पॉंट अफ कॉंटक्स है दो स्टंप की लाइन के बाहर था क्या यहां पर रिव्यू लेंगी शायद रिव्यू ले लिया है पांच सेकिंड बचे थे ड्रस टाइमर पर रिव्यू मांग लिया है इस डिसिजिएंप पिचिं आउटसाइड इंपक्स इंपार्स पॉल विकेश आउट है तो नहीं है और स्टंपिंग के लिए मांग है यहां पर और शायद एक बार फिर थाद अंपार को रिव्यू करने पड़े के बॉल इन हांग बॉल इन हांग प्रेज को अधिशन के लिए तो यह तोड़ा दी रहे था एरणों कर मोका जाए इतना समय था कि इंतजार करके भी बेल जटा सकती दी वही किया शफाली वर्माने इसलिए सोलवा और उठारा उनके नाम और चार ओवर का स्पेल देखने को मिल सकता है उनसे चार रन मिल जाएंगे ऐसा लगा नहीं था जिब शॉट खेला था कि चौका होगा और बिलकुल सीधा खेला च्के डाला था अच्छी बोली प्रदाशन देखना नहीं तो चार तो मिलेंगे ओवर को समाप्त किया बाउंडरी के साथ सिंगल के बीच ये करीवी मावला हो सकता है तीन स्टंप्स थी एम करने के लिए मिड़ ये विके बीच ये डिसिजिए आएगा आउट का अक्री के इंद सोवर की क्या ये कॉटन बोल्ड है अपील तो कर रही है ये शफाली वर्ट फॉर में प्रीस टारिक्स ये फिंगर्स अंडर बॉल थी जूम इन आट फॉर में प्रीस कई वजह नहीं है डिसीजिजिन बदलने का तो सॉफ सिगनल आउट का था आउट का ही सिगनल रहेगा विचाइफट स्टंपिंग होगी ये बिल्कुल जी हाँ हाइब्रिड सते है ये जिस पे मुकाबला खेला जा रहा है डाउट दो ट्रैक सिंगल तो मिलेगा ही क्या दो की तलाश होगी जी हाँ और रनाउट का भी मौका है विकिट होनी चाहिए बिल्कुल होगी एक और रना उटा अच की पारी में पाकिस्तान के लिए ये अनाम अमीन पल्यवाजी करने के लिए आए है और विकेट आखरी गेन पर पारी की राधा यादव सफलता पराप्त करती हुई है अपने तीसरे ओवर की आख रिय измен पर जो पारी की भी आखरी गेंठ थी और 99 पर सिमट गई है पाकिस्तान की पारी करेंगी शुरुवात पाकिस्तान के बोलिंग की पहली बॉल शिफाली के सामने हलकी सी मूव्मेंट मिली है करीबी मामला था लेकिन पहला रान ये भारत का कौम जी बॉक्स में मेरा नाम है तीश टक्राल स्वागत करता हूं एक बार फिर से वेदा क्रिश्नमूर्थी का जाहेंगी आज बड़ा शॉट इसी बीच प्रिती मांदना का पहला चक्का भारतिये पारी का स्प्रिती मांदना के बल्ले से बट गैप ने मिल रहा ओफसाइट पे इस बार फिर से वही जगा पर रन बटो रहे हैं इस प्रिती मांदना ने चार रन और जड़ दीजिए बारा बिना किसी नुक्सान के लीजिए आपने जिकर किया स्प्रिती मांदना के स्ट्रोक मेकिंग का एक और मुझायरा क्या गला दिखाती है एक चित्र बनाती है तो इसलिए कमफरटबली का वसके उपर से बॉल मारने में सक्सेस्फुल रही है अच्छी लया में लग रही है पहली मैश में भी बड़ी अच्छी लया में लग रही थी बट उन्होंने विकेट त्रो किया था यहां पर कमाल का शॉट देखिए लुट फुटाईए हर बार रीपले देखेंगे हर बार आप सरहाना करेंगे स्प्रिती मांदना की ओफ साइड पर कहते हैं कि स्मिती मंदना बहुत अच्छी से खेलते हैं बट यह उनका फेवरेट शॉट है जो पिक अप पुल जो खेल के साथ खिलवाड कर रही है स्मिती इस बार गैब ढून निकाला जैसे सुई में से धागा डालते हैं वैसे ही 25 वे है भारत का स्कोर 99 पहला बड़ा शॉट खुल कर खेला शिफाली वर्माने संकेत दिया अपने आकरामक रवईये का यह तो पिक अप शॉट था अपना पावर दिखा रही है शेफाली वर्मा अगर आप देखोगे तो बॉल पिछो के जब शिन हाइट पर आया वहाँ पे उन्होंने मारा है पोगल कि कैच की मांग है टॉप एज हुआ था लेकिन इन्फिल्ट के पार चार रन और भारत के टीम के लिए बारा रन आ चुकी है आखरी बॉल क्या शेफाली वर्मा एक और बाउंडरी के लिए जाएगी जीहा बिलकुल गई इस बार मिड ओफ की उपर से चौक के पे चौक का भैतरीन ओवर एक तालिस रन है चार ओवर के बाद भारत के शॉट बॉल और उसका खामियाजा भुकतना पड़ेगा स्क्वेर लेक पर फील्डर तैनाथ थी लेकिन तब भी स्रिती मांदना को चार रन मिल जाएंगे स्टेप आउट हवा में कोई फील्डर वहां मौजूद नहीं और अगर फील्डर मौजूद भी होती तो कोई फाइदा नहीं होता क्योंकि स्रिती मांदना ने एक और बार छे रन मार दिये है कदमों के इस्तमाल करते वे उनने बड़िया एग्सिक्यूट करिया स्मृती मंदने फील्ड के साथ जैसे अब कह रहते हैं किलवार हो रही है यह हर बॉल पर कोशिश करिया कि बाउंडरी या सिक्स मारे दोना बैटर्स स्ट्राइक रेट देके इतना बड़िया स्ट्राइ के साथ बाउंडरी मारी है ताकत के साथ नहीं एक बार थिर से चार रग क्या कमाल की बल्लेबाजी चल रहे हैं आपर पाकिस्तान बॉलिंग अटाक के पास कोई जवाब नहीं है इस आखरामक रवाईये का वर्ल्ड कॉप में नेटरन रिट के बज़े से बाहर हुए थे बारत की टीम तो वो दिमाग में रहे गा हंडरेट को सिन चिफाली की शकल से ही पता चल रहा था कि उन्होंने एज धून लिया था पहरा विकेट तूबा को मिलता हुआ चिफ शिफाली सोलर रन मना के और दूसरा कहीं जो निर्ने लिया था पहले बल्लेबाजी करने का वो बैक फैर तो नहीं कर गया जिए लगता है कि बैक फार कर लेकिन शुर ओफ टच इश्मिसन का जो ग्राउंड है जहां पर सारे मुकार्बले खेले जा रहे हैं डाउंड़ ट्रैक आई स्मृति मांदना उचाई मिली दूरी भी मिली और इसी के साथ अर्ध शतक भी पूरा किया लाजवाब बैटिंग श्रीति मंदना किया बादी श तरह से शुरू से स्टोक्स के लिए उन्होंने कि अस्टेले के खिलाफ यह जिस तरह से स्टेप डाउन करके लॉफ्ति स्टेट राइव यह बता बाजी ठीक ठाक टीटी मौका हो सकता था ये शोट एक्स्ट्रा कवर पे चांस था लेकिन चार रन मिल जाएंगे मेगना को और जो है बहुत खुछ और की दो मेडो मेगना है डान दो ग्राउन और यह चार और होंगे लीजिए बैक तो बैक बाउंडरी मेगना के लिए ओवर की समापती थासी पर एक भारत है वो एक्शन में दिखेंगी भारत की वेटलिफ्टर कैच का मौका हो सकता था दो रन और मेगना के नाम अगर नाबाद पारी खेल जाती है मेगना प्रसक टाइमिंग बन जाती है शोट्स की जैसे ही बोला विकेट गर गई डाउन दे ट्रैक आई और बिल्कुल गेंद को रीड ही नहीं किया बीट हुई फ्लाइट में भी मिडल स्टंप पीछे 58 पर स्मिर्थी वांदना स्ट्राइक पर होंगी इस नए ओवर की शिरुवात में फातिमा सना अपना तीसरा ओवर डालने के लिए तयार राउंड विकेट चल्दी मैच खतम करना चाह रही है लेकिन इस बार बाउंडरी नहीं मिली कोशिश तो वही थी काहू पिछले मैच में आपने ट्राइक किया था नंबर तीन पर इस मैच में मिघना आई तीन पर स्मिर्थी मांदना मैच खत्म करती हुई इस बाउंडरी के साथ और भारत ने Commonwealth Games Birmingham 2022 में पहली जीत दर्ज कर लिए इस टॉर्णमेंट के अंदर Birmingham के अंदर आठ विकेट से हराया पाकिस्तान को